अब तक आपने इश्केदरिया में देखा कि अकीरा इंसानों के बीच फंस गई है। वहीं चारों ओर शकील और गणपत जैसे दुश्मन घूम रहे हैं। इसी बीच सागर और अकीरा के बीच फूटती प्यार की चिंगारी एक नई कहानी को अंजाम दे रही है। दूसरी ओर जलपरी की दुनिया में भी एक प्रेम कहानी बरसों पहले गढ़ी गई थी, जो शाहीन और अकीरा की मां मरियम के बीच। लेकिन बाद में उन दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ जो शाहीन मरियम का नहीं, बल्कि उसकी छोटी बहन लुबीना का पति बना। जानने के लिए देखिए आज का एपिसोड। कहानी जारी है। मरियम लुबीना को आवाज़ लगा रही थी कि तभी वह देखती है कि लुबीना के बिस्तर पर उसकी डायरी खुली हुई है, जिसे लुबीना बचपन से लिखती आ रही थी। डायरी के उस पेज पर लुबीना ने शाहीन और उसकी पेंटिंग भी बना रखी थी, जिसमें शाहीन लुबीना के गालों को चूम रहा था। मरियम बेचैन होकर डायरी उठाती है और शुरू से पढ़ना शुरू करती है। लुबीना ने हर किस्से के साथ उसकी और शाहीन की ड्राइंग की हुई थी। मरियम पढ़ना शुरू करती है। आज शाहीन ने मेरे हाथों को चूमा, फिर मेरे बालों को छुआ और फिर मेरे गालों को। मेरी तन बदन में ऐसी आग लगी थी जैसे शाहीन ही उस आग को बुझा सकता है। मरियम गुस्से से पेज पलटती है। आज मेरे शाहीन ने कहा कि उसे मैं बहुत अच्छी लगती हूँ। बचपन से इसी दिन का इंतज़ार कर रही थी। रानी माँ के पास शाहीन रिश्ते के लिए गया। अब से मरियम और शाहीन साथ रहेंगे, मगर शाहीन बस मेरा होकर ही रहेगा। मरियम जैसे जैसे पेज पलट रही थी, वहाँ सब जगह सिर्फ़ शाहीन ही शाहीन लिखा था, जिसे देख मरियम जल भुनकर राख हो जाती है। वह ज़ोर से चीखती है, इतनी ज़ोर से कि पानी में ज्वार भाटा पैदा हो जाता है। जरीन इस बात से बेखबर अपने कमरे में थी कि जलपरियाँ उसे बुलाती हैं। जरीन जैसे ही मरियम के कमरे में आती है तो देखती है कि मरियम ने लुबीना की गर्दन को जकड़कर चाकू लगा रखा था। मरियम, ये क्या कर रही है तू? मैं तेरी बड़ी बहन हूँ। और तू बड़े होने का फ़ायदा ऐसे उठाएगी क्या कि मेरे होने वाले पति के साथ रंगरलियाँ मनाती रहेगी और मुझे पता भी नहीं चलेगा? हाँ? ये ये तो क्या बोल रही है? तभी शाहीन वहाँ आ जाता है और मरियम लुबीना की डायरी यूँ ज़मीन पर फेंकती है कि सब लोग एक साथ देखते हैं, जिसमें शाहीन लुबीना का चेहरा चूम रहा था। और तू लड़की, तू क्या बड़ा राजा बनने की चेष्टा कर रहा था कि बड़ी के साथ भी प्यार कर लूँगा और छोटी के साथ भी, और मुझे पता भी नहीं चलेगा?
मरियम, ये सब सच नहीं है। लुबीना सिर्फ़ मेरी दोस्त है, अच्छी दोस्त। हमारे बीच में कभी कुछ नहीं हुआ। रानी जरीन, मेरी बात का विश्वास करो। मैं सिर्फ़ मरियम से प्यार करता हूँ, लुबीना से नहीं।
लुबीना शाहीन को देख रो पड़ती है। हाँ मरियम, शाहीन सिर्फ़ तेरा है, ये मेरे नसीब है ही नहीं। मैं तो बस मन ही मन इसे पसंद करती थी, मगर कभी हासिल करने की नहीं सोची। जो तेरा है उसे कैसे ले लूँ मरियम? शांत हो जा। पर मरियम एक नहीं सुनती। माँ इन दोनों को बोलो या तो यहाँ से चले जाएँ या फिर मेरा गला काट लूँगी। जरीन जानती थी कि मरियम ही उसके कुल को आगे बढ़ा सकती थी, इसलिए उसने मरियम और लुबीना में से मरियम को चुना और शाहीन और लुबीना को खेमे से बाहर फेंक दिया। बाहर जाते हुए शाहीन ने लुबीना की डायरी उठा ली और बेचारी लुबीना को सहारा देते हुए दोनों कहीं जाकर बैठ गए। लुबीना के सोने के बाद शाहीन एक एक कर सारे पन्ने पढ़ता है और उसकी आँखें नम हो जाती है।
लुबीना, तुम तुम तो मुझे हमेशा से चाहती रही हो तो फिर कभी कुछ बोलती क्यों नहीं थी? तुम्हारा प्यार तो मेरे मरियम के प्यार से भी महान है, जो एक तरफा होकर भी इतना निभाना जानती रही। तुम यूँ ठोकरों वाली ज़िंदगी के लिए नहीं बनी हो।
मामला शांत होने के बाद शाहीन चुपके से जरीन के पास जाकर उसे सारा माजरा बताता है। ठीक है, मैं मेरी मरियम का क्रोध जानती हूँ। ऐसे में वह काफ़ी बार अपनों के खिलाफ फैसले लेती है। मगर इसका मतलब ये नहीं कि मुझे मेरी लुबीना से प्यार नहीं। मुझे तुम्हारा और लुबीना का रिश्ता मंजूर है, लेकिन तुम लोग यहाँ नहीं रहोगे। अब मरियम और लुबीना के बीच एक दीवार आ चुकी है, इसलिए खेमे के बीच भी एक दीवार खींचेगी और तुम दोनों जलपरियों के एक नए खेमे में रहोगे। जरीन जादू से एक नया खेमा बना देती है और शाहीन लुबीना को गोद में उठाकर उसे कमरे में ले जाकर लिटा देता है। कुछ देर बाद जब लुबीना को होश आता है तो उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। हाँ, हाँ शाहीन, ये सब क्या? क्या हम वापस घर चले गए? क्या ये कोई ख्वाब है?
नहीं, हम अपना घर बनाने आ गए। अब से तुम और मैं हमेशा साथ रहेंगे।
शाहीन लुबीना को सचमुच चूमता है और सीने से लगाता है।
अब तुम्हारा कोई ख्वाब अधूरा नहीं होगा। अब बारी है इसके पूरे होने की। तुम्हारी दीवानगी देख मैं खुद को तुम्हें सौंप चुका हूँ मेरी लुबीना।
और तब से इस खेमे में शाहीन और लुबीना शादी करके अपनी ज़िंदगी जीने लगे थे। मगर इस बात की खबर जब मरियम को पता लगी तो वो जरीन पर बहुत गुस्सा हुई। मरियम एकदम लाश की तरह हो चुकी थी। मैं जान गई हूँ माँ कि आप उन दोनों गद्दारों के साथ मिली हुई थी। एक एक करके मेरे तो सारे ही लोग जा चुके हैं। आप भी उस ओर ही चली जाओ चली जाओ चली जाओ। मरियम बोलते हुए बेहोश हो जाती है और पता चलता है कि वो माँ बनने वाली है और दूसरी ओर लुबीना भी माँ बनने वाली होती है। मगर एक और मातम था तो दूसरी ओर खुशी। अपनी बेटी को हमेशा ही दुखियारा देखकर रानी जरीन को भी अंदर ऐसा घाव हुआ कि वो बीमार रहने लगी। वक्त बीतता गया और मरियम ने अकीरा को जन्म दिया और उधर शाहीन और लुबीना की सोनिया पैदा हुई।
ज़िंदगी आगे बढ़ चुकी थी, मगर फिर वो हुआ जो नहीं होना चाहिए था, कभी नहीं।
जरीन की तबीयत इतनी खराब हुई कि वो मरने की हालत में जा चुकी थी। एक रोज लुबीना मरियम के दर पर आई। मरियम, मुझे माँ से मिल लेने दो। मैं माँ के आखिरी दर्शन करना चाहती हूँ। उनकी हालत ऐसी है कि शायद मैं उनसे फिर कभी ना मिल सकूँ। क्यों बड़ी बहना, तुम माला जप रही हो क्या माँ के मरने की, जो बार बार आखिरी बोल रही हो? जाओ यहाँ से, यहाँ तुम्हारा कोई भी नहीं है। चली जाओ, किसी से नहीं मिलना, समझी? और लुबीना की लाख विनती के बावजूद मरियम ने लुबीना को उसकी माँ से नहीं मिलने दिया। एक बेटी मरियम के अहंकार की वजह से तड़प कर रह जाती है और रानी जरीन की मौत हो जाती है। उसके बाद मरियम ने अपने खेमे को संभाला और वहाँ की रानी बनी। वहीं दूसरी ओर लुबीना अपने खेमे की रानी बनी। लुबीना जहाँ सबके साथ दोस्त की तरह रहती थी, वहीं मरियम बहुत सख्त रानी बनी जो अपने सिद्धांतों से कभी नहीं हटती थी।
पर रानी जरीन से ना मिलने की टीस ने लुबीना को बहुत दर्द दिया था।
दो बहनों की ऐसी दास्तां सुनकर वहाँ खड़ी सब जलपरियों को रोना आ जाता है।
सच, रानी मरियम के चेहरे के पीछे इतना सब छिपा था, ये बात तो कोई नहीं जानता था। इसलिए अकीरा हमेशा उनसे छिपकर यहाँ आती थी।
हाँ वो कहते हैं ना, एक पीढ़ी की दुश्मनी दूसरी पीढ़ी खत्म कर सकती है, पर लुबीना भी अब मरियम के मुँह से अलग हो गई है तो हमको जो भी करना है वो छिप कर करना होगा।
सब लोग हाथ मिलाकर अपना प्लान शुरू करते हैं। अकीरा बटन ढूंढना शुरू करती है और तभी उसे याद आता है कि वो आखिरी बार बटन के साथ मेले में थी। अकीरा सागर के कमरे में जाती है और उसे रिझाने की कोशिश करती सागर, हम दोनों देखते देखते अजनबी से अच्छे दोस्त तो बन ही गए। तो क्यों ना हम हमारी दोस्ती की यादों को ताज़ा करें?
<laughs> यादें ताज़ा करना। अरे कोई मूवी देखा ही हो क्या चमक चलो जो ऐसी बातें कर रही हो? हुआ क्या है तुम्हें?
<laughs> तुम कुछ भी नहीं समझते हो।
अरे अरे, तुम अचानक से रो दोगी तो समझूँगा कैसे?
सागर कुछ और कहता कि तभी अकीरा जाकर उसकी गोद में बैठ जाती है और सागर को तो जैसे 440 वॉट का झटका ही लग गया हो। मैं क्या करूँ? मेरे पास कोई काम भी तो नहीं है। बस बहाने से तुम्हारे साथ बाहर जाने के लिए ही तो कह रही हूँ। जहाँ तुम हो, मैं हूँ और हमारी ये सुंदर जगह। सागर किनारे अब घर में रहकर तंग आ जाती हूँ। मुझे तो आप लोगों की बोली भी आती समझ नहीं आती है। क्या मैं कुछ गलत बोल रही हूँ?
नहीं नहीं अकीरा, मैं ले चलता हूँ आपको बाहर। आज से मैं आपका टूर गाइड। आप कहीं जहाँ जहाँ चलूँगा मैं वहाँ वहाँ। अब खुश?
अकीरा खुशी से तालियाँ बजाती है और सागर का गाल चूम लेती है। अकीरा के चूमने से सागर के आसपास तो दिल के गुब्बारे उड़ने लगे थे। सागर अकीरा को बाहर ले जा रहा था कि तभी सुरीली उसे रोक देती है और साइड में ले जाती है। कहाँ जा रहा है तू?
मैं तो इसके साथ घूमने जा रहा हूँ माँ। बेचारी बोर हो रही थी शायद। इसे तो ये भी नहीं बताना आता। कितनी भोली है ना माँ ये।
भोली? हाँ चंट है चंट। बेटा तू इससे दूर रहे और इसके साथ अकेले तो बिल्कुल मत जा। मेरी बात मान ली प्लीज़।
क्या? माँ, ये तो क्या अनाप शनाप बोले जा रही है? तो ठीक तो है। कल तक जो लड़की तुझे बहू चाहिए थी, आज उसी से दूर रहने के लिए कह रही है।
हाँ क्योंकि कल तक मैंने इसका सच नहीं देखा था ना बेटा। बेटा ये कोई इंसान नहीं है। कल हेमा के फ़ंक्शन में ये ऐसे चमक रही थी जैसे सफ़ेद चांदी। कोई इंसान इतना कैसे चमक सकता है? नहीं नहीं।
<laughs> चमक रही थी। अरे इतनी सुंदर लड़की है, चमक तो आएगी ही ना। और तू ही बता, आँख, नाक, कान, बोली, सब तो इंसानों वाली है तो इंसान नहीं तो फिर क्या है ये?
शायद कोई डायन हो या फिर चुड़ैल, या फिर शायद कोई एलियन हो। हाँ बेटा, कोई एलियन ही होगी। वो तो इंसानों का भेष भी बना लेते हैं ना। तू मत जा इसके साथ। मैंने सुना है एलियन बहुत खतरनाक होते हैं, जो इंसानी चमड़ी में एक बड़ा सा कीड़ा होता है और इंसान को एक ही बार में निकल जाता है। सुरीली दरवाजे पर खड़ी अकीरा को देखती है और अकीरा उसे कीड़ा नज़र आती है। अकीरा का शरीर दो भाग में फटता है और उसमें से एक बहुत बड़ा कीड़ा निकलकर सागर की ओर बढ़ता है।
Hello Sagar I am too much hungry.
और वह अति विशाल कीड़ा एक ही झटके में सागर को निकल जाता है। नहीं नहीं नहीं, उसे मत खाओ। सुरीली देखती है कि सब ठीक है। सागर उस पर बहुत हंसता है और अकीरा का हाथ थामकर चला जाता है।
माँ भी ना।
क्या बोल रही थी वो?
वही अपनी हिंदी सीरियल्स की कहानियाँ कहती हैं कि तुम इंसान नहीं हो।
अकीरा सागर के बाद से थोड़ा घबरा जाती है और दोनों टहलते हुए उसे मेले वाली जगह पहुँच जाते हैं कि तभी अकीरा खुश होकर उसे हाथ छुड़ाकर भागती है और इधर उधर सब ढूँढने लगती है। उधर परेशान सुरीली हेमा से सारी बात कह डालती है। इसके बारे में तो केवल एक ही इंसान पता लगा सकता है और वो है मेरा भाई शकील। पता है समुद्र के बीच जाकर कितनी बड़ी बड़ी मछलियों का शिकार कर लेता है वो। हेमा शकील को फ़ोन लगाकर सब बता देती है।
<laughs> ये तो शिकार ही मुझे आवाज़ लगाकर बुला रहा है बहन।
अकीरा आगे ढूंढती है कि तभी सागर उसे पकड़ता है।
बस करो ना कीरा, कचरे में क्या ही ढूंढोगी जब हीरा तुम्हारे सामने खड़ा है। तुमको अजीब नहीं लगता क्या कि मुझे दुनिया की सबसे सुंदर लड़की यूँ ही आकर मिल गई?
सागर अकीरा की गर्दन को चूमने वाला ही था कि तभी अकीरा घबराकर हट जाती है। अगर सागर अभी हर वक्त मुझसे यूँ चिपका रहा तो मैं कैसे वो बटन ढूंढूँगी? मुझे यहाँ अकेले ही आना होगा, वो भी एकदम अकेले। आज रात में जब सब सो जाएँगे तो मैं यहाँ आकर मेरा सामान ढूंढ लूँगी। भूखे पेट इश्क नहीं लड़ाया जाता साहब, मुझे तो भूख लग रही है। तुमको भी लग रही है तो पकड़ कर दिखाओ मुझे। <laughs> सागर को छेड़कर भाग जाती है। दोनों हँसते हुए भागते हुए घर लौट आते हैं। उनके जाने की तुरंत बाद उस जगह पर शकील आता है।
आ, खुशबू, ये खुशबू तो अलग दुनिया की है। ज़रूर मेरा शिकार अभी यहाँ से होकर गुजरा है, पर वो यहाँ ज़रूर आएगा। अब बारी है जाल बिछाने की। <laughs>
अकीरा बेखबर सी रात में सो जाती है, मगर शकील वहाँ जागकर पहरा दे रहा था और देर रात अकीरा की आँखें खुलती हैं। अब देखिए कि अकीरा खुद मौत के मुँह में चली जाएगी या कोई चमत्कार उसे बचा लेगा। जानने के लिए देखते रहिए इश्केदरिया केवल anim stories.